चलिए इस वीडियो में हम ये देखते हैं कि अगर हमारे पास एक्स वाई प्लेन में एक्स वाई प्लेन में कोई भी दो पॉइंट्स हों तो उनके बीच की दूरी हम कैसे पता करेंगे। अब आप में से कुछ लोगों ने डिस्टेंस फॉर्मूले का नाम अगर सुन रखा हो तो आप बोलेंगे कि हम सीधे distance formula लगा के उनके बीच की दूरी पता कर सकते हैं। लेकिन हम इस वीडियो में ये देखते हैं कि आखिर distance formula होता क्या है और ये आता कहाँ से है। इसके लिए चलिए पहले एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लेते हैं। मान लीजिए कि हमारे पास दो पॉइंट्स हैं। पहला पॉइंट कुछ हम ले लेते हैं जैसे थ्री थ्री कॉमा नेगेटिव फोर, तो एक्स कोऑर्डिनेट हो गया थ्री, वाई कोऑर्डिनेट हो गया नेगेटिव फोर, तो वो पॉइंट यहाँ पे कहीं होगा थ्री कॉमा नेगेटिव फोर। दूसरा पॉइंट ले लेते हैं मान लीजिए कुछ सिक्स कॉमा ज़ीरो, तो एक्स कोऑर्डिनेट हो गया सिक्स यहाँ पे, यहाँ पे और वाई कोऑर्डिनेट ज़ीरो है तो वो एक्स एक्सिस पे ही लाई करेगा। अब हम एक काम करते हैं, इन दोनों पॉइंट्स के बीच की जो दूरी है उसे पता करते हैं। ये जो दूरी है ये हम पता करेंगे। तो यहाँ पे हम एक काम ये कर सकते हैं कि यहाँ पे एक राइट एंगल्ड ट्रायंगल बनाने की कोशिश करें, ताकि ये जो डिस्टेंस है जिसकी हमें ये दूरी जो हमें पता करनी है, इसको मान लीजिए हम डी मान लेते हैं, तो ये हमारा हाइपोटेनस का काम करेगा और फिर हम पाइथागोरस थ्योरम लगा के इसके इस लेंथ को पता कर सकते हैं। लेकिन आप बोलेंगे यहाँ तो कोई ट्रायंगल हमें दिख ही नहीं रहा है, तो फिर हम कैसे करेंगे? तो ट्रायंगल हमें दिख नहीं रहा है, लेकिन हम यहाँ ट्रायंगल बना तो सकते हैं। जैसे कि अगर मैं इसको यहाँ पे ऐसे एक्सटेंड कर दूँ, यहाँ पे ये थ्री यूनिट्स और यहाँ से एक परपेंडिकुलर नीचे गिरा दूँ सी लाइन पे, तो ये जो मुझे यहाँ पे फिगर मिला ये एक राइट एंगल्ड ट्रायंगल बन जाएगा। अगर मैं इस ट्रायंगल को और यहाँ पे ड्रॉ कर दूँ ताकि मुझे यहाँ पे अच्छे से डिटेल में इसके बारे में हम बात कर पाएँ, तो ये हमारा ट्रायंगल हो गया, ये ट्रायंगल हो गया कुछ ऐसा। इस पॉइंट को हम मान लेते हैं ये है हमारा पॉइंट ए, ये है हमारा पॉइंट बी, ये है हमारा पॉइंट सी। तो ये हो गया हमारा ए बी सी। इसके कोऑर्डिनेट्स भी लिख लेते हैं, ये है सिक्स कॉमा ज़ीरो, ये है थ्री कॉमा नेगेटिव फोर और ये है हमारा, इसके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, तो सी के कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे one two three four five six, six, इसके कोऑर्डिनेट्स का एक्स कोऑर्डिनेट हो जाएगा सिक्स कॉमा वाई कोऑर्डिनेट हो जाएगा बी के वाई कोऑर्डिनेट के बराबर, क्योंकि दोनों सेम लेवल पे हैं, यानी कि नेगेटिव फोर। तो इसके यहाँ पे कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे सिक्स कॉमा नेगेटिव फोर। अब हमें बस यहाँ पे ये करना है कि इस परपेंडिकुलर की लेंथ पता करनी है, इस बेस का लेंथ पता करना है, और उसके बाद ये जो हाइपोटेनस है यहाँ पे, हाइपोटेनस जो कि हमारा मेन टारगेट है, मेन एम है इस चीज़ को पता करना, उसे हम पता कर लेंगे। तो चलिए इस हाइपोटेनस को कुछ हम लोग डी मान लेते हैं।
इस परपेंडिकुलर की लेंथ क्या होगी? तो अगर मैं यहाँ पे सेम इसको यहाँ से कंपेयर करूँ, क्योंकि हमें ये लेंथ चाहिए, तो यहाँ पे मुझे दिख रहा है ये है वन वन टू थ्री फोर, ये फोर यूनिट्स लंबी है। तो यहाँ पे जो ये है ये फोर यूनिट्स लंबी हो जाएगी। और इसको सोचने का एक तरीका और ये है कि आप ये देखें कि ए और सी में जो वाई कोऑर्डिनेट्स का चेंज है वो कितना आ रहा है, क्योंकि इन दोनों का एक्स कोऑर्डिनेट्स तो सेम ही है, एक्स कोऑर्डिनेट में तो कुछ फर्क पड़ नहीं रहा है, फर्क सिर्फ वाई कोऑर्डिनेट में पड़ रहा है। तो वो अगर हम यहाँ देखें तो ये नेगेटिव फोर से ज़ीरो पे आ रहा है, यानी जो चेंज आ रहा है वो फोर यूनिट्स का आ रहा है, इसलिए यहाँ पे ये जो डेल्टा वाई होगा वो फोर के बराबर हो जाएगा। उसी तरीके से अगर हम इस डिस्टेंस की बात करें, इस बेस के डिस्टेंस की, तो ये है वन टू थ्री, यहाँ पे ये है थ्री यूनिट्स लंबा। और इसको सोचने का एक तरीका ये हो जाएगा कि चूंकि बी और सी के वाई कोऑर्डिनेट सेम है, क्योंकि ये सेम लेवल पे ही है, तो डिफरेंस सिर्फ इनके एक्स कोऑर्डिनेट्स पे आ रहा है। तो अगर हम इन दोनों के एक्स कोऑर्डिनेट्स के बीच का चेंज पता कर लें, यानी कि सिक्स माइनस थ्री, तो थ्री यूनिट्स का चेंज आया है, तो यहाँ जो डेल्टा एक्स है वो आ जाएगा थ्री यूनिट्स के बराबर। डेल्टा एक्स का मतलब हुआ कि चेंज इन एक्स कोऑर्डिनेट्स, और डेल्टा वाई का मतलब हुआ चेंज इन वाई कोऑर्डिनेट्स। अब यहाँ पे अगर पाइथागोरस थ्योरम लगाएं तो हम बोल सकते हैं कि जो डी स्क्वायर होगा वो हो जाएगा डेल्टा एक्स का होल स्क्वायर, यानी कि इस बी सी का whole square, plus delta Y यानी कि चेंज इन वाई कोऑर्डिनेट्स, यानी कि इसके स्क्वायर के बराबर। तो यहाँ पे हम वैल्यूज डाल लेते हैं तो हमें मिल जाएगा ये बराबर हो जाएगा D square equal to delta X का स्क्वायर यानी कि थ्री का स्क्वायर प्लस डेल्टा वाई का स्क्वायर यानी कि फोर का स्क्वायर। तो इसकी वैल्यू आ जाएगी थ्री का स्क्वायर यानी नाइन प्लस फोर का स्क्वायर यानी सिक्सटीन। तो डी का स्क्वायर जो है, जिसकी इस हाइपोटेनस के लेंथ का स्क्वायर नाइन प्लस सिक्सटीन यानी कि ट्वेंटी फाइव के बराबर आ गया। अब d का वैल्यू निकालने के लिए हम दोनों साइड स्क्वायर रूट ले लेंगे, और d चूंकि यहाँ पे इस लेंथ को रिप्रेजेंट कर रहा है तो हम सिर्फ पॉजिटिव स्क्वायर रूट ही लेंगे, यानी कि प्रिंसिपल स्क्वायर रूट। तो d हो जाएगा principal square root of twenty five यानी कि फाइव के बराबर। तो ये जो हाइपोटेनस है, ये जो ए और बी के बीच की दूरी है वो फाइव यूनिट्स आ गई। तो ये तो हमने समझा कि कैसे हम पाइथागोरस थ्योरम की मदद से दो पॉइंट्स के बीच की दूरी निकाल सकते हैं। अब सेम चीज़ को ही अगर हम जनरलाइज कर देंगे तो हम distance formula पे पहुंच जाएंगे। तो चलिए देखते हैं कि ये कैसे हो रहा है। जैसे कि मान लीजिए मान लीजिए हमारे पास कोई भी, मान लीजिए कोई भी दो पॉइंट्स हैं। एक पॉइंट है कुछ यहाँ पे, मान लेते हैं ये ये है x one comma y one. दूसरा पॉइंट कहीं हम यहाँ ले लेते हैं, मान लीजिए ये है हमारा x two comma y two, और इनके बीच की हमें जो दूरी है वो पता करनी है, यानी कि यहाँ से यहाँ तक की दूरी।
अब क्या यहाँ पे हम एक राइट एंगल्ड ट्रायंगल बना पाएंगे? तो हाँ बिल्कुल ज़रूर बना पाएंगे, वो देखते हैं कैसे। तो यहाँ से मैं एक स्ट्रेट लाइन यहाँ तक ड्रॉ करूँगा कुछ ऐसे, और इसको मैं ऐसे ज्वाइन कर दूंगा। तो यहाँ हमें एक राइट एंगल्ड ट्रायंगल मिल गया। अब आप ये भी बोल सकते हैं कि हमने राइट एंगल्ड ट्रायंगल इधर से क्यों नहीं बनाया, तो आप इधर से भी बना सकते हैं, उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। हमारा जो चेंज इन एक्स कोऑर्डिनेट है और चेंज इन वाई कोऑर्डिनेट है वो सेम ही रहेगा। तो मान लेते हैं ये है हमारा पॉइंट, पॉइंट ए, ये है हमारा पॉइंट बी और ये हमारा पॉइंट सी। सी के कोऑर्डिनेट्स क्या हो जाएंगे? तो सी जो है, सी का जो एक्स कोऑर्डिनेट होगा वो ए के एक्स कोऑर्डिनेट के बराबर ही होगा, यानी कि एक्स वन, और सी का जो वाई कोऑर्डिनेट होगा वो बी के वाई कोऑर्डिनेट के बराबर ही होगा, क्योंकि ये दोनों सेम लेवल पे ही हैं, तो ये हो जाएगा वाई टू के बराबर। अब इस ए सी का और इस बी सी का लेंथ पता करते हैं। तो इस ए सी का लेंथ हो जाएगा पॉइंट ए और पॉइंट सी के वाई कोऑर्डिनेट्स के डिफरेंस के बराबर, यानी कि y one minus y two, ये हो जाएगा हमारा डेल्टा वाई। और इस बी सी का लेंथ हो जाएगा इनके एक्स कोऑर्डिनेट्स के डिफरेंस के बराबर, यानी कि x one minus x two के बराबर, ये हो जाएगा डेल्टा एक्स। तो अगर अब हम इस वैल्यू को इस पाइथागोरस थ्योरम में डालें तो देखते हैं कि हमें क्या मिलेगा। इसकी लेंथ मान लेते हैं कि डी है, जो कि हमें पता करनी है, तो डी स्क्वायर हो जाएगा डेल्टा एक्स का स्क्वायर प्लस डेल्टा वाई के स्क्वायर के बराबर, जो कि हमने ऊपर देखा था। फिर से इसको अगर हम थोड़ा सा एक्सपैंड करके लिखें तो डेल्टा एक्स का स्क्वायर है x one minus x two का square, x one minus x two के स्क्वायर के बराबर। अब यहाँ पे आप x one minus x two करें या फिर x two minus x one करें तो उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि फाइनली वो तो स्क्वायर ही हो रहा है। अगर नेगेटिव वैल्यू मिलती भी है तो वो स्क्वायर होके पॉजिटिव ही हो जाएगी। उसी तरीके से डेल्टा वाई हो जाएगा y one minus y two और इसका स्क्वायर है यहाँ पे। तो अब हमें चूंकि ये डी पता करना है तो हम यहाँ पे इसका प्रिंसिपल स्क्वायर रूट ले लेंगे, क्योंकि लेंथ है तो ये नेगेटिव तो हम कर नहीं सकते। तो इसका हमने प्रिंसिपल स्क्वायर रूट ले लिया। तो ये जो हमें यहाँ पे एक्सप्रेशन मिला, ये जो हमें यहाँ पे जो फॉर्मूला दिख रहा है, इसी को हम बोल देते हैं distance formula. Distance, distance formula, जो कि पाइथागोरस थ्योरम का एक छोटा सा एप्लीकेशन है कि d square delta x square plus delta y square के बराबर है। बस उसी को हमने कोऑर्डिनेट्स के टर्म में लिख के उसको एक डिस्टेंस फॉर्मूले का नाम दे दिया। एक छोटा सा अगर यहाँ पे हम एग्जाम्पल करें तो मान लीजिए कि हमारे पास दो कोऑर्डिनेट्स हैं, जैसे कि एक कोऑर्डिनेट हम ले लेते हैं negative six comma negative four, x coordinate है नेगेटिव सिक्स यानी कि negative one, negative two, negative three, negative four, negative five, negative six यहाँ पे कहीं, और वाई कोऑर्डिनेट नेगेटिव फोर ले लेते हैं, negative one, negative two, negative three, negative four यहाँ पे है कहीं। ये ये पॉइंट को हम मान लेते हैं इस पॉइंट को, ये पॉइंट हमारा हो गया negative six comma negative four. दूसरा पॉइंट हम कुछ ले लेते हैं, मान लीजिए one comma seven, x coordinate one, y coordinate one two three four five six seven, यहाँ पे वन कॉमा सेवन, और हमें इन दोनों के बीच की दूरी पता करनी है। तो इनके बीच की दूरी हम डायरेक्टली यहाँ पे distance formula से निकालने की कोशिश करते हैं। तो negative six comma negative four और वन कॉमा सेवन, इसको मान लेते हैं एक्स वन वाई वन और इसको मान लेते हैं एक्स टू वाई टू। आप चाहे तो उल्टा भी कर सकते थे, इसको मान सकते थे एक्स टू वाई टू, इसको मान सकते थे एक्स वन वाई वन। तो यहाँ पे इनके बीच की दूरी डी हो जाएगी square root of x one minus x two का स्क्वायर, यानी कि negative six minus of one इसका square, negative six minus one इसका square, plus y one minus y two का स्क्वायर, यानी कि नेगेटिव फोर माइनस सेवन के स्क्वायर के बराबर। तो ये वैल्यू यहाँ से हो जाएगी, इसको थोड़ा सा आगे सॉल्व कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा square root of principal square root of negative six minus one होता है नेगेटिव सेवन। नेगेटिव सेवन का जब आप स्क्वायर करेंगे तो नेगेटिव का स्क्वायर तो पॉजिटिव ही होगा, सेवन का स्क्वायर हो जाएगा forty nine plus negative four minus seven यानी कि नेगेटिव इलेवन। नेगेटिव इलेवन का स्क्वायर हो जाएगा तो नेगेटिव का स्क्वायर तो पॉजिटिव ही होगा, इलेवन का स्क्वायर हो जाएगा वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी वन के बराबर। अब इसको जब हम आपस में जोड़ेंगे तो नाइन और वन ये हो जाएगा ज़ीरो, वन कैरी हो जाएगा, फोर और टू सिक्स और वन सेवन, और ये आ जाएगा वन जो का तो, यानी कि प्रिंसिपल या फिर पॉजिटिव स्क्वायर रूट ऑफ 170 के बराबर। अब इसको हम आगे बाकी कैलकुलेटर से सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन मेन आइडिया यहाँ पे ये था कि कैसे अगर हमारे पास दो पॉइंट्स दिए हुए हों तो हम डायरेक्टली distance formula में उसकी वैल्यूज़ रखें, हम उनके बीच की डिस्टेंस कैलकुलेट कर सकते हैं। और साथ ही साथ हमने ये भी देखा कि distance formula ऐसा कोई ये मैजिक नहीं है, ये बस पाइथागोरस थ्योरम का सिंपल सा एप्लीकेशन है।